हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel legal help in Hindi में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैं आपके लिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजमेंट लेकर आती रहती हूँ। आज भी मैं आपके लिए बॉम्बे हाई कोर्ट का एक ऐसा ही जजमेंट लेकर आई हूँ, जिसमें कि बॉम्बे हाई कोर्ट ने ये कहा है कि अगर बलात्कार के शिकार हुई लड़की के बॉडी पर कोई चोट के निशान ना हो तो इसका मतलब ये नहीं लगाया जा सकता कि जो भी संबंध बने वो पीड़िता की सहमति से बने हैं। चलिए जानते हैं क्या था ये मामला। बॉम्बे हाई कोर्ट ने 21 साल पुराने फैसले को बदल दिया है और 41 साल के एक व्यक्ति को उन्नीस सौ छियानवे में एक लड़की से बलात्कार का दोषी पाया है। न्यायमूर्ति इंद्रजीत महंती और वीके जाधव ने चोट के निशान न होने और उसे सहमति से बताने पर यह कहा कि पीड़िता के शरीर पर किसी तरह का चोट का निशान नहीं होने का मतलब ये नहीं निकाला जा सकता कि पीड़िता ने अपनी सहमति दी थी और इसका अर्थ ये भी नहीं निकाला जाना चाहिए कि उसने कोई प्रतिरोध नहीं किया होगा। प्रतिरोध नहीं होना या शरीर पर किसी तरह का चोट का निशान नहीं होना का मतलब सहमति देना या लेना नहीं होता है। महाराष्ट्र सरकार ने जुलाई 1997 में नासिक की अतिरिक्त सेशन कोर्ट के उस फैसले को चुनौती दी जिसमें कि मच्छिंद्र सोनवाने को बरी कर दिया गया था। उस समय वो 19 साल का था और उस पर उस समय 11 साल की लड़की से बलात्कार करने का आरोप लगाया गया था। हाई कोर्ट ने जब निचली अदालत के इस फैसले में असहमति जताई है, जिसमें उसने लड़की की उम्र 16 साल निर्धारित की थी। हाई कोर्ट ने कहा कि निचली अदालत ने इस बारे में यांत्रिक तरीके से पेश आया है। कोर्ट ने कहा कि निचली अदालत ने बहुत ही अगंभीर तरीके से इस मामले पर निर्णय दिया था। इसके बाद कोर्ट ने राज्य के पक्ष में फैसला दिया और कहा कि मौखिक और कागजी रिकॉर्ड पर गौर करने के बाद उसका मानना है कि पीड़िता एक बहुत ही गरीब घर में पैदा हुई थी, वो शिक्षित नहीं थी और वो अपने पिता के लिए दवा लेने आरोपी के पिता के दुकान पर गई थी। उसे सिर दर्द था और वो एक तरह से इसकी दवा के लिए दुकानदार से भीख मांगी और इस क्रम में उसे निश्चित ही काफ़ी शर्म और पीड़ा झेलनी पड़ी होगी। इसके बावजूद कि ये घटना 1996 में हुई, हम न्याय दिलाकर इस संस्था में आम लोगों के भरोसे को बनाए रखना चाहते हैं। इसके बाद इस अपील को अस्वीकार कर दिया गया और कोर्ट ने सोनवाने को सात साल के कठिन कारावास की सजा सुना दी। कोर्ट ने नासिक जिला के जिला विधिक सेवा प्राधिकरण को निर्देश दिए कि वो पीड़िता कहाँ है इसका पता लगाया जाए और राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण के तहत उसे मुआवजा देने के लिए आवेदन किया जाए। तो फ्रेंड्स, बॉम्बे हाई कोर्ट का ये फैसला बहुत ही सराहनीय है, जो कि आने वाले टाइम में इसी तरह के क्राइम में जजमेंट पास करने में मील का पत्थर साबित होने वाला है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक कर दीजिए, शेयर करिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.